नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बंद को लेकर Ranchi में मशाल जुलूस, बंद को सफल बनाने का किया आह्वान। Ranchi में विभिन्न छात्र संगठनों की ओर से Jharkhand बंद के समर्थन में मशाल जुलूस निकाला गया। Jharkhand सरकार की नियोजन नीति के विरोध में सोमवार को छात्र संगठन की ओर से Jharkhand बंद का आह्वान किया गया है। Jharkhand में नई नियोजन नीति को लेकर पूरे राज्य में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। 60-40 फार्मूले पर लाई गई नियोजन नीति के खिलाफ राज्य भर में छात्र आंदोलनरत हैं। नियोजन नीति के विरोध में 10 अप्रैल को कई संगठनों के द्वारा Jharkhand बंद का आह्वान किया गया। इसको लेकर राजधानी Ranchi में Jharkhand बंद की पूर्व संध्या पर रविवार को कई संगठनों के द्वारा मशाल जुलूस भी निकाला गया। बता दें, मशाल जुलूस में शामिल Jharkhand उलगुलान मोर्चा के अध्यक्ष रवि पीटर ने बताया है कि Jharkhand राज्य एक अमीर राज्य है, इसके बावजूद भी यहाँ के आदिवासी और मूलवासी गरीबी में गुजर बसर करने को मजबूर हैं, क्योंकि बाहरी लोग राज्य में अपना प्रभाव बढ़ा रहे हैं। ऐसे में सरकार द्वारा लाई गई नियोजन नीति कहीं न कहीं Jharkhand के स्थानीय और मूलवासियों को भी ज़्यादा कमज़ोर बना देगी। राज्य के मूलवासियों के जीवन स्तर को बढ़ाने के लिए नियोजन नीति में बदलाव करने की आवश्यकता है। जमशेदपुर में फायरिंग पथराव के बाद धारा 144 लागू। जमशेदपुर के कदमा शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर 2 में रविवार की शाम दो समुदायों के बीच पत्थरबाजी और हंगामे के बीच युवकों में से किसी ने ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी। सूचना मिलने पर पहुंची पुलिस ने भी हवाई फायरिंग कर पत्थरबाजी कर रहे लोगों को तितर बितर करने का प्रयास किया, लेकिन पत्थरबाजी के बाद असामाजिक तत्वों ने दुकान और वाहनों में भी आग लगा दी। इससे 6 दुकानें और 2 बाइक जल गई, जबकि एक बाइक को क्षतिग्रस्त कर दिया गया। सूचना मिलने पर Jharkhand अग्निशमन और टाटा स्टील के 2 दमकल गाड़ी मंगाई गई, जिसके बाद आग पर काबू पाया गया। करीब 3 घंटे तक चली पत्थरबाजी में एसएसपी प्रभात कुमार समेत कई पुलिसकर्मी भी घायल हो गए। पुलिस ने पत्थरबाजी व हंगामा कर रहे 60 से ज़्यादा युवकों को एक धार्मिक स्थल से हिरासत में लिया है। उन्हें वज्रवाहन से थाना भेजा गया। क्षेत्र में तनाव का माहौल है। घटना की जानकारी मिलने पर उपायुक्त विजया जाधव भी घटनास्थल पर पहुंची है। नियोजन नीति के खिलाफ आदिवासी संगठनों का 10 अप्रैल का Jharkhand बंद स्थगित। सरना धर्म कोड, मरांगबुरु और नई नियोजन नीति के विरोध में आदिवासी संगठनों ने 10 अप्रैल को Jharkhand बंद का आह्वान किया था। अब आदिवासी सेंगेल अभियान के प्रमुख और पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के आकस्मिक निधन के बाद 10 अप्रैल को होने वाले इस बंद को वापस ले लिया है। छात्र नेता गोवर्धन ठाकुर ने बताया है कि यह निर्णय सूबे के शिक्षा मंत्री के आकस्मिक निधन होने के कारण लिया गया। उन्होंने कहा है कि वे खतियान के सच्चे और प्रबल समर्थक थे, इसलिए उनके सम्मान में इस बंद को आदिवासी सेंगेल अभियान ने वापस ले लिया।
Jharkhand बंद को सफल बनाने के लिए आदिवासी सेंगेल अभियान ने अब 10 अप्रैल के जगह 19 अप्रैल को आदिवासियों से आह्वान किया है। बता दें, छात्र नेता ने कहा है कि उनकी आत्मा की शांति के लिए Hemant सरकार को 60-40 नियोजन को वापस लेते हुए अविलंब खतियान आधारित संवैधानिक नियोजन नीति लागू करने की प्रक्रिया लानी चाहिए। Jharkhand बोर्ड के बच्चों के खाते में जाएगी 10-10 हजार रुपये मैट्रिक प्रोत्साहन राशि। राज्य सरकार मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना और मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना में बड़ा बदलाव करने जा रही है। इसके लिए अब बच्चों को कोई आवेदन नहीं करना होगा। प्रोत्साहन राशि अब सीधे उनके बैंक खाते में भेज दी जाएगी। वर्ष 2024 में जो परीक्षा फल प्रकाशित होगा उसमें नई व्यवस्था लागू रहेगी। शिक्षा विभाग ने इस योजना पर काम शुरू कर दिया है। बता दें, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति से समन्वय बनाकर इस योजना को मूर्त रूप दिया जाएगा। पिछले साल लगभग 4.25 लाख लड़के लड़कियों को 437 करोड़ रुपए प्रोत्साहन राशि के रूप में दिया गया है। जमशेदपुर कदमा में 3 घंटे बाद स्थिति सामान्य, 60 गिरफ्तार। कदमा थाना अंतर्गत शास्त्री नगर ब्लॉक नंबर 3 में दो गुटों के बीच झड़प के बाद हुई हिंसा रविवार देर रात शांत हो गई है। क्षेत्र में माहौल शांत रहे इसके लिए इलाके में भारी संख्या में फोर्स तैनात किया गया। पुलिस पूरे इलाके में लगातार गश्त कर रही है। इधर घटना के 3 घंटे बाद आखिरकार प्रशासन ने हालात पर काबू पा ही लिया है। मौके पर जिला पुलिस बल, रैफ और दंगा निरोधक दस्ता ने मोर्चा संभाल लिया है। उपायुक्त Vijay Jadhav, SSP Prabhat Kumar, city SP के विजय शंकर के अलावा सभी डीएसपी, सभी थाना प्रभारी मौजूद मौके पर कैंप कर रहे हैं। स्थिति पर नियंत्रण करने के लिए पड़ोसी जिले से भी सुरक्षा बलों को मंगाया गया। कुरुक्षेत्र में धारा 144 लागू कर दी गई है। सोमवार को डीजीपी सभी एसपी के साथ करेंगे लॉ एंड ऑर्डर की समीक्षा। Jharkhand पुलिस मुख्यालय में राज्य के डीजीपी अजय कुमार सिंह के द्वारा सोमवार 10 अप्रैल को सभी जिलों के पुलिस अधीक्षकों, आईजी, रेंज डीआईजी और वरीय पुलिस अधिकारियों के साथ राज्य के कानून व्यवस्था की समीक्षा की जाएगी। डीजीपी की मीटिंग पुलिस मुख्यालय में सोमवार को दिन के 11:30 बजे होगी। जिले के सभी एसएसपी, एसपी, डीआईजी, आईजी को वीसी ज्वाइन करने का निर्देश दिया गया। कॉन्फ्रेंस हॉल में पुलिस मुख्यालय से संबंधित वरिष्ठ अधिकारी भी शामिल होंगे। इससे पहले डीजीपी ने बीते 6 अप्रैल को जिलों के एसपी के साथ लंबित कांडों को लेकर समीक्षा बैठक किए थे। दूसरे राज्यों से आने वाले मरीजों को करना होगा आरएटी जांच। देश के कई राज्यों में कोरोना संक्रमण की रफ्तार काफ़ी तेज है। ऐसे में Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अरुण कुमार सिंह ने राज्य के डीसी और सिविल सर्जनों के साथ रविवार को वर्चुअल मीटिंग की और कई अहम आदेश दिए। संक्रमित राज्यों से आने वाले मरीजों पर कड़ी नज़र रखी जाएगी। उन्हें कोरोना जांच के लिए पहले आरएटी जांच कराने और पॉजिटिव आने पर आरटीपीसीआर टेस्ट कराना होगा। जरूरत पड़ने पर जीनोम सीक्वेंसिंग भी कराए जाने का निर्देश दिया गया। बता दें, Ranchi के नेपाल हाउस मंत्रालय से कोरोना को लेकर शाम में हुई अहम बैठक हुई, जिसमें अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने राज्यों के डीसी को आवश्यक निर्देश दिया है।
कुर्मी आंदोलन खत्म होते ही 8 ट्रेनों की घोषणा। 5 अप्रैल से दक्षिण पूर्व रेलवे के कुस्तौर में कुर्मी आंदोलन समाज का रेल रोको आंदोलन रविवार को समाप्त हो गया है। कुस्तौर में पांचवें दिन आंदोलन समाप्त होते ही रेलवे ने 8 ट्रेनों को चलाने की सूचना जारी कर दी। इसमें Pataliputra express, Godda Ranchi express, Ranchi Dhanbad intercity, Vananchal जैसी ट्रेनें शामिल हैं। हालांकि खेमासुली में आंदोलन अभी भी जारी है। इसके साथ ही धनबाद Ranchi रेल मार्ग के कोटशिला में भी रविवार से आंदोलन शुरू हो गया है। इस वजह से ट्रेन अपने निर्धारित रूट से बदलते हुए परिवर्तित मार्ग से चलेंगी। खेमासुली और कोटशिला में आंदोलन जारी रहने से अभी ट्रेनों के रद्द होने का सिलसिला जारी रहेगा। सचिवालय घेराव के लिए बीजेपी नेताओं की बैठक। भाजपा ने 11 अप्रैल को प्रदर्शन को लेकर सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के आरोपों को बौखलाहट करार दिया है। प्रदेश प्रवक्ता अविनाश कुमार सिंह ने कहा है कि प्रदर्शन की तैयारी से झामुमो घबरा गया है, इसकी आहट से ही इनके पसीने छूटने लगा है। उन्होंने कहा है कि चोर की दाढ़ी में तिनका का स्पष्ट उदाहरण झामुमो ने दिया है। झूठ और लूट की सरकार के भ्रष्टाचार की परत खुलने लगी है। खान और खनिज की लूट चरम पर है। पलामू टाइगर रिजर्व में बाघ हो रहे विलुप्त। बाघ संरक्षण को लेकर 2010 में सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर समिट हुई थी। इस दौरान बाघ संरक्षण पर सेंट पीटर्सबर्ग घोषणा पर हस्ताक्षर किए गए थे, जिसमें टाइगर रेंज कंट्रीज द्वारा 2022 तक बाघों की संख्या दोगुनी करने का संकल्प लिया गया था। वहीं 2006 में भारत में करीब 1400 और पलामू टाइगर रिजर्व में 17 बाघ थे। साल 2018 की भारत बाघ संगणना रिपोर्ट के अनुसार देश में बाघों की संख्या बढ़कर 2967 हो गई और पीटीआर में शून्य। एक तरफ भारत में 6% की दर से बाघों की संख्या में वृद्धि हो रही है, वहीं दूसरी तरफ पीटीआर में बाघ विलुप्त हो गए हैं। पंचायत सचिव पद के लिए 1600 अभ्यर्थियों का चयन। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2017 के तहत पंचायत सचिव के पद पर नियुक्ति के लिए 1633 अभ्यर्थियों का चयन किया है। आयोग ने सर्वोच्च न्यायालय द्वारा 15 दिसंबर 2022 को पारित आदेश के अनुपालन करते हुए रविवार को इस पद के लिए आंशिक परिणाम जारी किया। कुल अभ्यर्थियों में 1517 अभ्यर्थियों का चयन सीधी भर्ती तथा 116 अभ्यर्थियों का चयन बैकलॉग पदों पर हुआ है। इन सभी अनुशंसित अभ्यर्थियों की नियुक्ति ग्रामीण विकास विभाग के तहत होगी। आयोग ने पहले और दूसरे चरण के कौशल जांच परीक्षण के आधार पर यह परिणाम जारी किया है। गांव की प्रतिभाओं को निखारने के लिए गांवों में सिद्धू कान्हू युवा खेल क्लब का गठन होगा। राज्य में खेल संस्कृति को सुदृढ़ करने, ग्रामीण युवाओं की प्रतिभा को निखारने तथा उन्हें आगे बढ़ाने के अवसर प्रदान करने के लिए प्रत्येक गांव में सिद्धू कान्हू युवा खेल क्लब की स्थापना होगी। यह क्लब अपने क्षेत्र की संस्कृति के संरक्षण और संवर्धन का भी कार्य करेगा। बता दें, पिछली सरकार ने इस उद्देश्य से कमल क्लब के गठन का निर्णय लिया था। अब कमल क्लब की जगह राज्य सरकार ने प्रत्येक गांव, प्रखंड और जिला स्तर पर सिद्धू कान्हू युवा खेल क्लब के गठन का निर्णय लिया है। 18 से 40 वर्ष के युवा इन क्लब के सदस्य होंगे। राज्य सरकार ने क्लब के गठन और इसके संचालन को लेकर नियमावली लागू कर दी है।
2.5 लाख बीजेपी कार्यकर्ता 11 अप्रैल को घेरेंगे सचिवालय। गोड्डा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने देवघर जिले के मधुपुर में पंच मंदिर में रविवार को प्रेस वार्ता की। इसमें उन्होंने कहा है कि Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ राज्य स्तरीय प्रदर्शन में 11 अप्रैल को भाजपा के 2.5 लाख कार्यकर्ता सचिवालय का घेराव करेंगे। संताल परगना से भी 25,000 कार्यकर्ता प्रदर्शन में शामिल होंगे। सचिवालय घेराव के लिए Ranchi जाने वालों के लिए विशेष ट्रेन की व्यवस्था की गई है। Jharkhand सरकार साजिश के तहत कई ट्रेनों को रोकने में लगी है, मगर भाजपा के कार्यकर्ता और समर्थक बड़ी तादाद में सचिवालय घेराव में शामिल होंगे। गोड्डा के सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने कहा है कि Jharkhand की जनता Hemant सरकार से पूरी तरह से उब चुकी है। भाजपा राज्य को लूटते, बिकते, बलात्कार, साइबर बांग्लादेशी घुसपैठियों की राजधानी बनते नहीं देख सकती। Jharkhand में कोरोना को लेकर 10 और 11 अप्रैल को मॉक ड्रिल। Jharkhand में कोरोना की नई लहर की आशंका को लेकर रविवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने सभी जिलों के डीसी और स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ वर्चुअल बैठक की। बैठक में देवघर से DC Manjunath Bhajantri, civil surgeon doctor Yugal Kishore Chaudhary और स्वास्थ्य विभाग की टीम जुड़े थे। इस दौरान जांच अभियान चलाने का निर्देश दिया गया। 10 और 11 अप्रैल को कोरोना से बचाव की तैयारी को लेकर मॉक ड्रिल की जाएगी। अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य अरुण कुमार सिंह ने कोविड टेस्टिंग एवं जीनोम सीक्वेंसिंग के साथ कोविड नियमों के पालन व प्रसार बढ़ाने से जुड़े विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा की है। वहीं स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि हमें सतर्क रहना है और पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सोय पहुंचे जमशेदपुर। दिल्ली में राष्ट्रपति के हाथों सम्मानित होने के बाद रविवार को शहर पहुंचे पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सोय का पारडी, साकची, सीताराम डेरा, स्टेशन चौक व करनडीह में भव्य अभिनंदन किया गया। आदिवासी एसोसिएशन सीताराम डेरा प्रांगण में पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सोय का परंपरा के अनुरूप कटसों बहा देकर स्वागत किया गया। बता दें, श्री सोय ने कहा है कि हो साहित्य और लेखन को समृद्ध करने की जरूरत है। संक्षिप्त भाषण देते हुए श्री सोय ने कहा है कि हो साहित्य और लेखन को समृद्ध करने की जरूरत है। Jharkhand आंदोलनकारी सह पूर्व विधायक सूर्य सिंह बेसरा ने कहा है कि प्रेरणा प्रतीक बन गए हैं पद्मश्री डॉक्टर जानुम सिंह सोय। मौके पर डेमका सोय, मंगल सिंह सोय, रैमुल बर्रा, सोमनाथ पाड़िया शामिल थे। Ranchi में मंदिर में चोरी तोड़फोड़ के विरोध में 12 को नामकुम बंद। Jharkhand की राजधानी Ranchi के नामकुम में शुक्रवार देर रात उनीडीह स्थित प्रसिद्ध शिवलोक धाम मारासिल्ली पहाड़ पर स्थित मंदिर में चोरी एवं तोड़फोड़ से लोगों में आक्रोश है। रविवार को ट्रस्ट के सदस्यों ने सामाजिक संगठन के लोगों के साथ बैठक की। घटना की जानकारी लेने सांसद संजय सेठ, पूर्व विधायक राम कुमार पाहन भी पहाड़ पहुंचे। सभी ने एक स्वर में इस घटना की निंदा की है। बता दें, Ranchi के लोकसभा सांसद संजय सेठ ने सवाल खड़ा करते हुए कहा है कि हमेशा सनातन धर्म को ही क्यों निशाना बनाया जाता।
धार्मिक स्थल से छेड़छाड़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तोड़फोड़ गलत भावना से योजना के तहत की गई। आरोपी की गिरफ्तारी तक विरोध जारी है। देवघर त्रिकुट रोपवे हादसा, एक साल बाद भी शुरू नहीं हुआ रोपवे। 10 अप्रैल को त्रिकुट रोपवे हादसे का एक वर्ष पूरा हो जाएगा। इस एक वर्ष के दौरान राज्य सरकार से गठित त्रिकुट रोपवे हादसा के उच्च स्तरीय जांच कमेटी ने रिपोर्ट सौंप दी थी, लेकिन सरकार ने त्रिकुट रोपवे को दोबारा चालू करने से पहले देश के अन्य इलाकों में लगे रोपवे के तकनीक आकलन करने की योजना बनाई थी। इसके लिए उच्च स्तरीय तकनीकी टीम को भी भेजा था, लेकिन अब तक यह आकलन नहीं हो पाया है। इधर घटना के बाद से त्रिकूट पहाड़ पर पर्यटकों के आवागमन में काफ़ी कमी आ गई है। बता दें, त्रिकूट रोपवे के आसपास के करीब 20,000 लोगों को प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिले थे। स्थानीय दुकानदारों से लेकर गाइड, रेस्टोरेंट, फोटोग्राफर समेत ट्रैवलिंग के जुड़े लोग को भी रोजगार प्रभावित हो गया है। दिवंगत मंत्री जगन्नाथ महतो के गांव में लगेगी अष्टधातु का प्रतिमा। Jharkhand सरकार के दिवंगत मंत्री जगन्नाथ महतो के पैतृक गांव आलार्गो में अष्टधातु की आदमकद प्रतिमा लगाने की बात कही गई है। वहीं स्मारक स्थल बनाने को लेकर स्थल का चयन किया गया। स्मारक स्थल और आदमकद प्रतिमा बीएड कॉलेज मैदान में लगाने की बात कही गई। राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त योगेंद्र महतो सिंह, अन्य दलों से उपस्थित नेता एवं ग्रामीण की उपस्थिति में दिवंगत मंत्री के पुत्र अखिलेश महतो एवं भाई बैजनाथ महतो के अनुसार स्थल देखा गया। रामगढ़ के पतरातू झील में नाविकों के बीच झड़प में 20 घायल। Jharkhand में रामगढ़ जिले के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल पतरातू में रविवार को बड़ा बवाल हो गया। पतरातू में नाविकों के दो समूह के बीच टकराव हो गया। इस झड़प में 5 महिलाओं समेत कम से कम 20 लोग घायल हो गए। बताया जाता है कि Ranchi से लगभग 35 किलोमीटर दूर स्थित पतरातू लेक रिजॉर्ट में नाव संचालन सेवा पर वर्चस्व को लेकर दो समूहों के बीच झगड़ा हुआ। पुलिस अधिकारियों ने बताया है कि हिंसा में 3 महिलाओं समेत 5 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। इन सभी को इलाज के लिए Ranchi स्थित रिम्स रेफर कर दिया गया है। कोरोना प्रभावित 8 राज्यों से आने वालों की होगी स्क्रीनिंग। Jharkhand में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड पर है। रविवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता की अध्यक्षता में सभी जिलों के डीसी और सिविल सर्जन के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक हुई। बैठक में निर्णय लिया गया है कि देश भर के सबसे अधिक प्रभावित 8 राज्य दिल्ली, गुजरात, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र और तमिलनाडु से आने वाले यात्रियों की स्क्रीनिंग की जाएगी। साथ ही विशेष निगरानी की जाएगी। बैठक के दौरान सभी से कहा गया है कि स्क्रीनिंग में अगर किसी भी मरीज में लक्षण मिलते हैं तो उनकी रैपिड एंटीजन किट और RT-PCR से जांच की जाएगी।
रेल रोको को लेकर कुर्मी समाज में दो फाड़। कुर्मी को अनुसूचित जनजाति में शामिल करने की मांग को लेकर 5 अप्रैल 2023 से अनिश्चितकालीन रेल रोको आंदोलन के तहत कुर्मी समाज का दो फाड़ हो गया। आदिवासी कुर्मी समाज ने रेल जाम वापस लिया है, जबकि पश्चिम बंगाल कुर्मी समाज की घाघरा घेरा सड़क जाम आंदोलन जारी है। आदिवासी कुर्मी समाज ने यात्रियों की परेशानी और सरकार से वार्ता की बात बताते हुए आंदोलन वापस लिया है, जबकि पश्चिम बंगाल कुर्मी समाज ने आंदोलन जारी रखने की बात कही। बता दें कि पश्चिम बंगाल सरकार ने 10 अप्रैल को आंदोलनकारियों को वार्ता के लिए आमंत्रित किया है। गोड्डा के अदानी पावर प्लांट से बांग्लादेश को 748 मेगावाट बिजली की आपूर्ति शुरू। Jharkhand के गोड्डा स्थित अदानी प्लांट से रविवार को बांग्लादेश को आधिकारिक तौर पर बिजली आपूर्ति की शुरुआत कर दी गई है। कंपनी की ओर से इसकी आधिकारिक घोषणा कर बताया गया है कि अभी 748 मेगावाट बिजली की आपूर्ति पड़ोसी देश को की जा रही है। इससे पहले प्लांट से ट्रायल के तौर पर बांग्लादेश को बिजली आपूर्ति 16 दिसंबर 2022 से शुरू कर दी गई थी। कंपनी के CEO SB Khyalia ने बताया है कि 4 महीने से अधिक समय तक बिजली आपूर्ति का ट्रायल किया गया। Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ, भाजपा देख रही सपना। झामुमो। भारतीय जनता पार्टी ने 11 अप्रैल को Hemant हटाओ Jharkhand बचाओ सचिवालय घेराव का कार्यक्रम बनाया है। पार्टी ने कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। वहीं Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने संवाददाता सम्मेलन कर कहा है कि लोकप्रिय Hemant सोरेन को हटाने की बात मुंगेरी लाल के हसीन सपने जैसा है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि मुख्यमंत्री Hemant सोरेन को हटाने का ख्वाब देखना मुंगेरी लाल के हसीन सपने देखने जैसा है। उन्होंने कहा है कि यह जानकारी मिल रही है कि गोड्डा से स्पेशल ट्रेन से भाजपा कार्यकर्ताओं को Ranchi लाया जा रहा है। ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा 4000 लोग को ही भारतीय जनता पार्टी सचिवालय घेराव कार्यक्रम में जुटा सकती है। इतना तो यहाँ पर मंगलवारी मेले में भीड़ जुटती है। भाजपा और छात्र आंदोलन को लेकर अलर्ट पर पुलिस प्रशासन। राजधानी Ranchi में आने वाला सप्ताह पुलिस के लिए मुश्किलों और चुनौतियों भरा होगा। दरअसल राजधानी Ranchi में कई बड़े प्रदर्शन होने हैं, जिनमें हजारों की संख्या में भीड़ जुटेगी। राजधानी में एक तरफ भाजपा एक बड़े आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर चुके हैं, वहीं दूसरी तरफ छात्रों का भी बड़ा हुजूम राजधानी में उमड़ेगा। इसे देखते हुए Ranchi पुलिस प्रशासन अपनी तैयारियों में जुट गई है। स्पेशल ब्रांच के द्वारा भी यह इनपुट दिया गया है कि वे आने वाले दिनों में जो आंदोलन राजधानी में होने वाला है उनमें हजारों की संख्या में लोग जुटेंगे। Jharkhand अतिथि शिक्षक संघ मिला मूलवासी सदान के अध्यक्ष से। Jharkhand अतिथि शिक्षक का प्रतिनिधिमंडल मूलवासी सदान मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को ज्ञापन दिया। डोरंडा कॉलेज समेत अलग अलग कॉलेजों की समस्या को लेकर के विज्ञापन दिया गया। वहीं शिक्षकों ने राजेंद्र प्रसाद को जानकारी दी है कि पिछले 7 सालों से डोरंडा कॉलेज में पढ़ा रहे शिक्षकों को मानदेय नहीं मिला।
इस बात को सुनते ही राजेंद्र प्रसाद ने Ranchi विश्वविद्यालय के DSW doctor Sudesh Sahu को फोन कर जल्द मानदेय देने का आग्रह किया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.